Hello student, this is antonyms part two. इसका पार्ट वन मैं अपलोड कर चुकी हूँ और इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, साथ ही साथ आई बटन में भी आ जाएगा, आप लोग देख लो तो इसका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। एम्पलीफाई मतलब होता है, आज मैंने लिख लिया है सब कुछ, सारा आंसर इजीली, तो समझा देते हैं। एम्पलीफाई का ऑपोजिट वर्ड होगा लेसन या कॉन्ट्रैक्ट। लेसन मतलब हम लोग जानते हैं कम, ठीक है, कुछ भी चीज़ कम कर देना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, एक्सियम, इसका ऑपोजिट वर्ड है एब्सर्डिटी और ब्लंडर। ठीक है, तो एब्सर्डिटी मतलब होता है मूर्खता, ब्लंडर मतलब बड़ी भूल, दोनों का मीनिंग जो है करीब करीब सेम ही है। ठीक है, एक्सियम का ऑपोजिट वर्ड है ये। ये सब जो है एसएससी या किसी भी टाइप के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ठीक है, ऑडेसिटी मतलब होगा माइल्डनेस या कोवार्डाइस। तो माइल्डनेस मतलब होता है कोमलता, कोवार्डाइस मतलब होता है कायरता। ऑथेंटिक, इसका ऑपोजिट वर्ड होगा फिक्शियस या अनरियल। तो फिक्शियस मतलब हम लोग को सबको पता है काल्पनिक होता है, और अनरियल मतलब होता है अवास्तविक। ऑकवर्ड, अपोजिट वर्ड होगा एड्रॉइड या क्लेवर। एड्रॉइड मतलब हम लोग बहुत जन, क्लेवर मतलब तो हम लोग को सबको पता है, लेकिन एड्रॉइड मतलब हम लोग को बहुत जन को नहीं पता होगा, जिसका मीनिंग होता है निपुण। ठीक है, निपुण मतलब आ, सारा टाइप का क्वालिटी उसके अंदर हो। ठीक है, तो ऑकवर्ड का ऑपोजिट वर्ड होगा ये निपुण। बारबरस मतलब कि सिविलाइज्ड। सिविलाइज्ड का हिंदी मीनिंग अगर हम लोग देखने जाए तो सभ्य, यानी कि शिष्ट, है ना। ब्लीक मतलब ऑपोजिट, ब्लीक का ऑपोजिट वर्ड होगा ब्राइट या प्लीजेंट। ठीक है, ब्राइट मतलब उज्जवल और प्लीजेंट यानी कि बहुत आनंद देने वाला कोई भी चीज़ होता है ना। अब बेविचिंग, उसका ऑपोजिट वर्ड होगा रिपल्सिव या रिपग्नेंट। रिपल्सिव भी हो सकता है, रिपग्नेंट भी हो सकता है। बेविचिंग का ऑपोजिट वर्ड है ये दोनों, है ना। तो रिपल्सिव का मीनिंग होता है प्रतिकारक और रिपग्नेंट का मतलब होता है प्रतिकूल। ठीक है, प्रतिकूल यानी कि हम लोग का जो सिचुएशन है उसके ऑपोजिट में जो सिचुएशन आ जाता है वो हो गया हम लोग का प्रतिकूल। बोरोक मतलब प्लेन, सॉरी बोरोक का ऑपोजिट वर्ड होगा प्लेन और एक तो है अनएडॉन्ड। तो प्लेन मतलब होता है मैदान, सबको को पता है, और अनएडॉन्ड मतलब होता है लैकिंग डेकोरेशन, यानी कि बहुत ज़्यादा सिंपल। ठीक है, लैकिंग डेकोरेशन, उतना ज़्यादा सजावट नहीं, बहुत ज़्यादा सिंपल टाइप का कोई भी चीज़। ब्रिटल का ऑपोजिट वर्ड होगा टफ या एंड्यूरिंग। तो टफ मतलब हम लोग को पता है ये कठोर, और एंड्यूरिंग मतलब होता है टिके रहते हुए। टिके हुए रहना मतलब जैसे कि जो हम लोग का हिमालय है वो क्या है, एकदम कठोर है और साथ ही साथ वो अपने जगह पे टिके हुए रहता है। बैरियर का ऑपोजिट वर्ड होता है लिंक या असिस्टेंट। तो लिंक मतलब होता है संपर्क, ये हम लोग सबको पता है, और असिस्टेंट मतलब ये होता है सहायता या सहायक करना।
अगला वर्ड है बैफल। ऑपोजिट वर्ड होगा फैसिलिटेट और एक है क्लैरिफाई। फैसिलिटेट मतलब होता है कि सुविधा प्रदान करना, होता है ना फैसिलिटी जिसको हम लोग बोलते हैं, तो किसी टाइप का सुविधा प्रदान करना। और क्लैरिफाई मतलब होगा स्पष्ट करना, क्लियर करना, है ना। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का बसल। इसका ऑपोजिट वर्ड होगा स्लोनेस या क्वाइट। स्लोनेस मतलब होता है सबको ही जानता है मंदी, किसी भी चीज़ में धीमापन हो जाना, किसी भी चीज़ में मंद हो जाना। और क्वाइट का मीनिंग हो जाएगा शांत, हो गया। बैरन, उसका ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा डैम्प या फर्टाइल। डैम्प मतलब होता है नम या गीला, ठीक है, लिख ही देते हैं हम यहाँ पे। और फर्टाइल मतलब सबको ही को पता है उपजाऊ, ठीक है। तो बैरन का ऑटोमेटिक मीनिंग क्या हो गया, बंजर, ठीक है। अब हो गया हम लोग का बॉडी, बाउडी, सॉरी बाउडी, इसका ऑपोजिट वर्ड होगा डिसेंट या मोरल। मोरल मतलब पता है हम लोग को जो मोरल बहुत ज़्यादा होता है, आ, मतलब कि अंदर से नैतिकता भाव या लॉजिकली आइडियाज़ होते हैं, वो हो गया हम लोग का मोरल। डिसेंट, डिसेंट मतलब हो गया सभ्य, ठीक है, सभ्य, जो बहुत ज़्यादा सभ्य है या सिविलाइज्ड इस तरह का। बाइंड, बाइंड मतलब हो गया बांध करके रखना, तो उसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, रिलीज, यानी कि रिहाई, छोड़ देना, ठीक है, एकदम फ्रीडम। बैटी, बैटी का ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा सेन, सेन मतलब होता है समझदार। नेक्स्ट वर्ड है वेनिवोलेंट, ऑपोजिट वर्ड क्या होगा, मेलीवोलेंट, और एक तो है माइजरली। मेनीवोलेंट मतलब क्या होता है, द्रोही, ठीक है, और माइजरली मतलब होता है लालची, हो गया। अब है बी फॉग्ड, ऑपोजिट वर्ड होगा क्लियर हेडेड, अनक्लाउड। बी फॉग्ड मतलब सुन के ही ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा फॉगी टाइप का होगा, ठीक है, मतलब क्लियर नहीं, एकदम धुंधला टाइप का, या जिसमें बहुत ज़्यादा, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा साफ मतलब क्लियरनेस नहीं है, वो बहुत ज़्यादा उलझा उलझा टाइप का है, तो वो हो गया बी फॉग्ड। ऑपोजिट वर्ड क्या होगा, क्लियर हेडेड। क्लियर हेडेड का मीनिंग क्या हो गया, स्पष्ट नेतृ-, नेतृत्व किया, यानी कि लीडिंग क्लियरली। कोई मन में आ, आ, किसी भी टाइप का अनक्लियरनेस नहीं है, पूरा एकदम क्लियर टाइप का आइडिया। और अनक्लाउड मतलब हो गया क्लियर क्लाउड, नो क्लाउड, ठीक है। वैसे इसका हिंदी मीनिंग होता है अनक्लाउड, ठीक है। तो इसका मैंने समझा दिया, अनक्लाउड मतलब क्लियर एकदम। अब हो गया बेस, बेस का ऑपोजिट वर्ड क्या होगा, समिट या और एक तो है नॉवल। समिट मतलब होता है शिखर या सम्मे, शिखर का जो सम्मेलन होता है वो समिट। देखो ऑटोमेटिकली अगर हम लोग समिट को लेकर चले तो उसका मीनिंग होता है किसी भी टाइप का सम्मेलन। सम्मेलन यानी कि ऐसा जगह जहाँ पे बहुत जन जो है, कुछ कुछ लोग वहाँ पे आके बैठते हैं और वहाँ पे एक तरह का मीटिंग टाइप का होता है। नॉवल मतलब क्या होता है, नोवल मतलब भी कुछ इसी टाइप का, शिखर सम्मेलन, ऐसा मीनिंग देख लो, लिख ही देते हैं हम। और हम लोग का आज का लास्ट वर्ड क्या हो गया, बिनाइन। ऑपोजिट वर्ड क्या होगा, मैलिग्नेंट, और एक है क्रूएल। तो मैलिग्नेंट का मीनिंग होता है घातक, और क्रूएल का मतलब तो पता ही हम लोग को, क्रूर, ठीक है। तो दोनों का मीनिंग करीब करीब सेम ही है, इसीलिए जो है बेनाइन का जो है दो ठो अपोजिट वर्ड है, मैलिग्नेंट और एक ठो है क्रूएल, घातक और क्रूर। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को इसी टाइप के एग्ज़ाम रिलेटेड videos को देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना।